नर्सरी बनाने के लिए हमें एक जमीन जो है कम से कम 15 cm जो बैड है 15 cm ग्राउंड से उपर होनी चाहिए और एक मीटर की उसकी वीर्थ होनी चाहिए और उस लंबाई आप जितनी मर्जी रखना चाहिए रख सकते हैं उसके बाद जो लाइने लगाते हैं लाइन जो है लाइन से लाइन की दूरी 5-5 cm की आप रखे और उसके बाद उसमें अपना बीज जो है वो डाल सकते हैं जब आपने बीज डाल दिया उसमें बीज डालने के आप एक लाइन में कम से कम 100-200 पोदे आ जाते हैं बीज डालने के बाद जो उपर से उसको बंद करना है उसके पर उतर वारत में ठंड ज्यादा होती है तो इसलिए उसके बाद आप देखेंगे और थोड़े पानी हर दिन उपर से डालना है नीचे से पानी प्लडिंग नहीं करनी है 15 या 20 दिन के बाद जब आप देखेंगे कि अंकोरन फूट रहे हैं उसमें तो आपने मल्च पूरा उठाना है उसको साफ करना अच्छी तरह से और उसके बाद पानी उपर से दे दीजे दो चार दिन के बाद आप उसमें हुमिक एसिड एक एमिल से दो एमिल प्रति लीटर क हिसाब से इस्तिमाल कर सकते हैं आपकी जो नर्सरी है वो करीबन करीबन डेर से दो महिने में तयार हो जाती है हमारा यहां पर जो विशह है वो है सीड से सीड करने के लिए कि जो हमने बीज लगा आया है उसे हम बल्ब बनाएंगे उसे से फिर हम सीड बनाएंगे एक साल मे करने के लिए खरीफ में आपने यह दियान रखना है कि आप कौन से इस्तिमाल कर रहे हैं मैंने जैसे बताए बीमा डार्क रेड बीमा सूपर या फुले समर्थ इन तीनों में से कोई भी आप जो किसम है वो इस्तिमाल कर सकते हैं 15 जून के करीब आप नरसरी लगाएंगे और उनको ले लीजिए उनको निकाल लीजिए बड़े बल्ब्स को और उनको उपर से आप काट सकते हैं और उसके बाद उसको कार्बन डाजिम का सुलूशन आता है 1 से 2 ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से उसमें आप डिप कर सकते हैं एक यह दो एग गंटे के लिए अप सको तो ऐसे आप बिल्ब लगा सकते हैं, आगर आपने खरीब का इस्तेमाल करना हैं, अगर आपने लेट खरीब का इस्तेमाल करना है, अगर आपने लेट खरीब ढलना है, वो आपकी सप्टמבर और अक्टूबर दोमईने र्शरी तयर हो जाएगी और पंद subset See time 6 पर आपने उसको लगा देना है, और जब वो बल्प बन जाएंगे आपने उन बल्प को बाहर नहीछ निकाल सकते हैं, जो कंद है, जैसे मैंने बताए खरीब में dombs बल्प निकाल के इस्तिमाल कर सकते हैं, लेकिन यहां पर आप वैसे कि वैसे उनको रहने देना है, वो बल बन जाएंगे उसमें और आपके जनवरी या फरवरी में, क्योंकि ठंड बहुत जादा हो जाती है, उसमें कॉंपले फूट आएंगी, और फरवरी के एंडिंग फरवरी ये मार्च में आप उसमें फ्लावर चुके हैं, उसके बाद आप देखेंगे कि उसमें फूल फूटने शुरू होते हैं, उसमें जो सीड है, काले रंग का सीड बीज वो दिखने लगेगा, जब आप देखेंगे 10-20% या 30% आपका सीड दिखना शुरू हो गया है, तो आप ने उस पूरे फूल को काटके एक जब पूरा अच्छी तरह सुख जाएगा, तो सीड जो है बीज आपका अच्छी तरह से उसमें निकलेगा, बीज निकलने के अबाद उसका अच्छी तरह से सुखाना है और सुखाने के बाद उसको बंद करके कहीं ठंडी जगा पर यहां पर टेंपरेचर बड़ा कम हो, लो टेंपरेचर वहां पर रख सकते हैं, और जो बीज है, यह बीज आप कम से कब पांच ये छे मेने के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं,